अरे पानी की भरी हुई सारी बोतले कहां गई थोड़ी दिर पहले ही तो मैं बोतल भर कर फ्रिज में लगा गई थी वो दोनों बोतले वो तो अनुराध हबाभी थोड़ी दिर पहले ही निकाल कर ले गई है वो उनका भाई अपने दोस्त के साथ मिलने आये ना थंडे पानी का शर्बत बना कर दिया होगा अच्छा तो ये बात है जानी दो उनकी भाई को फिर बात करती हूँ उनका भाई तो कब का चला भी गया इसे कहते हैं चैसे को तैसा सुबह मेरे बच्चों को स्कूल जाते हुए बोतलों में गरम पानी भर कर ले जाना पड़ा छुपा कर बिल्कुल नीचे रखी थी मैंने वो आटे वाली कटोरे के पीछे अनुराधा भाबी बोल रही थी संगीता तुमने वो बोतलों का ठंडा पानी अपने बच्चों को दे दिया आज तुम्हारी वच्चा से हमें भी तो बहुत परिशानी हुई देखो सीमा पीट पीछे मेरी बुराई करना बंद कर दो मैंने अगर दो पानी की बोतल उठाई भी तो तुम कौन सा दूद की धुली हो तुमने भी तो मेरी जमाई हुई रात वाली बर्व से ठंडा दूद बना लिया था और गटा गट पी गई एक टुकडा बर्व का नहीं बचा था ये मुझे बोल रहे थे कि उनके लिए शिकंजी बना दू बर्व डाल कर पर मज़ा आले फ्रिज में एक टुकड़े बर्व की रखी हो देखो भावी फाल तु बहस पर मत तुत्रो बोलना मुझे भी आता है अगर आपको ज़्यादा ही शौक है तो घर में ले ले लेते हैं न एक और नया बड़ा डबल डोर फ्रिज इस पुराने फ्रिज में न पानी ठंडा होता है न बर्व जमती है आप सब जो मर्जी करो लड़ो जगड़ो मैं ये अपनी दो बोतल फ्रिज में रख कर जा रही हूँ कोई मेरी बोतलों को हाथ नहीं लगाएगा अर्थी उपर फ्रिजर में मैंने बोतल लगाई हुई है तुम नीचे फ्रिज में जग़ा बना कर रख दो बड़ी आई दोनों फ्रिज में अपनी अपनी जग़ा बनाने वाली मैं रखूंगी अपनी बोतले आप सबसे छोटी हो तो क्या आपकी चलेगी अरे थोड़ी सी जग़ मुझे भी दो अपनी बोतल रखे जा रही हो अरे एक बोतल की जग़ मुझे भी तो दो मैं तुम सबसे बड़ी हूँ बस फिर क्या था? पांचों बहूं ने एक दूसरे की बोतल हटा कर अपनी बोतले रखने की जद में लड़ाई शुरू कर दी ये आज का नहीं रोज का ही किस्सा था घर में पांच बहूं, पांच बेटे और पांचों के बच्चे और एक पुराना सिंगल डोर फ्रिज की सास निर्मला चिलाती हुई रसोई से बाहर आती है, उनके हाथ में दूद का भरा हुआ पतीला था, अरे ये दूद का पतीला किसने फ्रिज में से निकाल कर बाहर रखा, सारा दूद खराब हो गया, एक कप चाय बनाई थी वो भी भढ़ गई, तुम सब आपस में ही रखा हुआ सामान खराब कर देना, किसने दूद का पतीला बाहर निकाला था, पहले मुझे ये पताओ, कोमल मैंने तुमसे कहा था कि दूद फ्रिज में रख देना, तुम्हें याद नहीं रहा, आपको पता है न भाबी उस समय में रोटियां सेख रही थी, गर्मियों में सारी कटोरियां इकठी करके रखी हुई थी, उन्हें बाहर रखकर जगा बना रही थी, एक ही फ्रिज में ना जाने क्या क्या भर देते हो आप सब, कम से कम एक घंटा लग गया मुझे फ्रिज को साफ करने में, अच्छा, तो बात सामने आ ही गई, तुमने दूद फ्रिज ले ही लेते हैं, छोटे फ्रिज से काम नहीं चलता, नहीं बेटा, तुम पांचो को नहीं जानते, इस घर में एक फ्रिज की जगा अगर पांच फ्रिज भी आ जाये न, तब भी ये ऐसे ही लड़ती रहेंगी, जब तक ये सब लड़ना नहीं छोड़ेंगी, तब तक इस नया फ्रिज नहीं आएगा मैंने चो कहना था सो कह दिया फिर क्या था पांचो बहूं की आवाज ऐसे बंद हो गई जैसे सब को सांप सूंग गया हो अब तो पांचो बहूं के दिमाग में एक ये बात आ रहे थी की कोई भी एक दूसरे से नहीं लड़ेगा अब तो पूरे घर में ऐसे सन्नाटा रहता था मानो परिंदा भी पर मारे तो पता चल जाए मम्मी फ्रिज में पानी की एक भी बोतल थंडी नहीं है मुझे थंडा पानी पीना है कोई बात नहीं चीनू तुम अभी ये वाला पानी पीलो ये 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 हलका थंडा है अरी चीनू बेटा ये लो थंडी बोतल रिशी ने अभी अभी फ्रिज से निकाली है मम्मी वो पानी मैंने निकाला था आपने चीनू को क्यों दे दिया ला चीनू मेरी बोतल वापस दे अनुराधा और आरती दोनों के बच्चे आपस में लड़ने लगे थंडा पानी तो किसी के हाथ में आया नहीं उल्टा पानी की बोतल का धकन खुल गया और पूरे आंगन में कीचड ही कीचड अब तो सब बहों के बच्चे धमाल चौकडी मचाने लगे अब सारी बहों अपने अपने बच्चों को संभालती फिर रही थी उन्हें डर था कि अगर उनकी सास ने बच्चों को आपस में लड़ते हुए शोर मचाते हुए देख लिया तो फिर से एक बार इस घर में नया फ्रिज आने से रहा माजी मंदिर से आ गई और उन्होंने इन सब को लड़ते हुए देख लिया तो इस घर में नया फ्रिज नहीं आएगा बच्चों आपस में लड़ना बंद करो नहीं तो दादी मा नया फ्रिज नहीं आने देंगी लगता है माजी आ गई है बच्चों तुम्हारी दादी मा आ गई है का मैदान पर आज तो यहां की हवा ही बदली हुई है लगता है ये सब मेरी कही हुई बात का असर है पहली बार पांचो बहों को एक साथ रसोई बे बिना लड़ाई किये काम करते देख रही हूँ चलो अच्छा है मेरी बात का कुछ तो असर हुआ अब तो अगले कुछ दिन बच्चे भी चुप चुप रहने लगे फ्रिच में पानी के आज फिर कोई बोतल नहीं रखी मुझे फिर गर्म पानी लेकर जाना पड़ेगा पर मैं मम्मी को इस बारे में बोल भी नहीं सकता अगर मैंने ये बात मम्मी को बोली तो दादी इस खर में नया फ्रिच नहीं आने देगी, कोई बात नहीं, मैं गरम पानी लेकर ही चला जाता हूँ, रिशी भाईया, आधा पानी मेरे से ले लो, मैं आधी बोतल ठंडे पानी के ले जाऊंगा, मैं स्कूल से भर लोंगा, चारू तुम भी मेरे मैंसे थोड़ा सा पानी ले लो, नहीं तो फिर तुम मेरी आखे भर आती हैं, और फिर अगले दे, कौन है, रुको आती हूँ, मैडम ये फ्रिज लेकर आए थे, हमने तो कोई फ्रिज ओर नहीं किया भाईया, मैडम एड्रेस तो यहीं का लिखवाया हुआ है, ये देखिए, हाँ, एड्रेस तो यहीं का है पर, अनुराधा बहू, इतना हैरान होने की कोई जरूरत नहीं है, ये फ्रिज मैंने ही ओर्डर किया है, अरे तुम सभी तो कहते थे कि नया फ्रिज ले लो, नया फ्रिज ले लो, बस फिर क्या था, घर में सब की खुशी का ठिकाना ही नहीं था, इतना बड़ा फ्रिज कि धेरो सामान उसमें आ ज नहीं थी, बड़ा परिवार, बड़ा फ्रिज, पर कुछ आदते कभी नहीं बदलती, जब तक हम उन्हें बदलना न चाहें, अरे अब तो नया बड़ा फ्रिज आ गया है, फिर भी इसमें एक भी ठंडे पानी की बोतल नहीं रखी, ये देखो, सब खाली बोतले रखकर चले गए, संगीता मैंने तुम्हें कहा था ना कि फ्रिज में पानी की बोतले तुम भर कर रख देना, मैंने तो, अरे अब बस भी करो, अब फिर से तुम पान्चों का युद्ध शुरू हो जाएगा, पहले कहती थी बड़ा फ्रिज लाओ, बड़ा फ्रिज लाओ, अब नया फ्रिज आ गया, तब भी तुम सब की वही समस्या है, असली समस्या को ढूंढो, सब ड्यूटी बांधो, फ्रिज में पानी की बोतले भर कर रखने की, और समय पर सामान फ्रिज में रखने वाला खराब ना हो, वो भी फ्रिज में रखने की, और हाँ मेरी पांचों कर फ्रिज में रख दूंगी जब तक हम खुद में सुधार नहीं लाएंगे जितनी मर्जी चीजें घर में आ जाएं उनकी संभाल करना मुश्किल है उस दिन हर कोई अपनी अपनी जिम्मेदारी समझ गया और उस दिन के बाद जिसको भी मौका लगता अपनी अपनी पानी की बोतल फ्रिज में भर कर रख देता समय पर सामान फ्रिज में रखा जाता समय पर फ्रिज की सफाई होती तो उसमें सामान रखने के लिए बैतर जगा बन जाती पुराना फ्रिज बहुत खराब हो गया था इसलिए उसे बेच दिया गया अब घर में एक फ्रिज था डबल ड सुबह के छे बज़े होते हैं कि तभी डीतु अपने पती को उठाने की कोशिश करती है। अगर इनके चकर में रही तो मैं भी पेट पकड़ कर ये बैठी रह जाओंगी। इसके बाद नीतु पेट पकड़ते हुए जल्दी से अपने कमरे से भाग कर बातरूम की ओर जाते हैं तो देखें हैं कि उसकी दोलों चेठानिया और छोटी देवरानी पहले से ही बातरूम के बाहर खड़ी होती है। अरे यार लेट हो गए। रगता है और जल्दी उठना चेहे था। नीतु को देखकर उसकी देवरानी कहती है। आओ दीधी जल्दी से आकर लाइन में लग जाओ। पर अगर तुम सब बाहर हो तो फिर टॉलेट में है कौन। और कौन होगा मम्मी जी के सिवा। नीतु ज अज़की बहु नीतु पेट पकड़ कर पीछे से भागते हुए आती है और लाइन तोड़कर टॉलेट में खुल जाती है और जट से दर्वाजा बंद कर देती है। ये सब देखकर बागी सब हैरान रह जाती है। तभी सबसे बड़ी बहु राखी जोर-जोर से जाने की क्या और अब वो अंदर गई है तो पेट की गंदगी निकाल कर ही बाहर निकलेगी और जब मैं अंदर थी तब भी तुम में से कोई दर्वाजा पीट रहा था। तुम सब जानती हो ना बुजर्ग लोगों को कब्स की शिकायत रहती है। अगर आपको कब्स की शि जाना होगा। क्या मतलब? मतलब ये कि शुकर मनाओ तुम लोगों को एक टॉलेट तो नसीब हुआ। हम तो अपने गाउं में खुले में शौचाले जाते थे और खुले में जो जाने का मज़ा है। ओए होए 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 होए। इतना कहते ही शीला चुप हो जाती है। पर म में जी पर जैसे यहां लाइन लगी है न ये किसी के घर का टॉयलेट नहीं बज़ की किसी चौल का सुलब शौचाले मालू होता है। हाँ बस इसका ये एक सुक है कि हमें धोने के लिए बाल्टी और मगगा लेकर नहीं आना पड़ता। निधी बोली रही थी कि तब ही वह निकाली है। ममी जी जिस घर में चार बहूं का एक टॉयलेट होगा वहाँ तो ये सब जेल नहीं पड़ेगा। फिर राखी दुबारा थे दर्वाजा पीट तो विटे थी जल्दी से बाहर निकल मेरी माँ अब तो बरदाश्ट से बाहर है सब कुछ। ये के तो राखी फ लेकिन दूसरे टॉयलेट की सीट टूट रखी थी और फ्लश पूरी तरह खराब था जिस वज़े से कोई उसे यूज नहीं करता था। बिचारी सारी बहूं का आधा दिन तो टॉयलेट में अपनी बारी आने का इंतजार में ही गुजर जाता। और उपर से अगर गलती से कोई महमान घर पर आजाए तब तो समझे हो गई चुटी। ऐसे एक दिन दर्वाजे की घंटी बचती है। तभी नीतु दर्वाजा खोती है। मैडम रश्मी जी का पार्सल आया है। रुक मैं अभी उसे बुलाती हो। रश्मी अरे ओ रश्मी जल्दी आ देख तेरा पा बहुत अर्जंट है। दीदी अभी कोई होगा तो नहीं न टॉलेट में। मैं क्या जानू रश्मी लेकिन अब अगर इसे जोर की लगी है तो कर भी क्या सकते हैं। ले जो इसे। रश्मी इसको टॉलेट की तरफ रेकर जाती है। लेकिन जैसे एक कुरियर बॉय दर्वा नहीं होता मैं बाहर नहीं आऊंगी। अरी दीदी धीरे बोलो अगर गलती से किसी ने सुन लिया तो क्या सोचेगा। सुनने दो अगर कोई सुनता है तो कम से कम औरों को भी तो पता चले कि कैसी जालिम सास है हमारी जो चार चार बहुँं के लिए सिर्व एक ही टॉलेट हुआ है। इसके बाद रश्मी उस आदमी से कहती है। जी माफ कीजेगा लेकिन आपको थोड़ा वेट करना होगा। कोई बात नहीं जी मुझे इनके जितनी इमर्जेंसी भी नहीं है। ये कहे कर वो आदमी क्रॉस लेक करके खड़ा हो जाता है लेकिन काफी देर इंतजा करने के बाद भी जब नीधी बाहर नहीं आती तो वो आदमी जल्दी में वहां से निकलने लगता है कि तभी रश्मी पीछे से आवाज देते हुए कहती है। अरे रुकिये तो कहां जा रहे हैं आप आप वो काम पुरा करके ही जाएगे। नहीं करना मुझे कोई टौलेट अगर मैं ऐसे ही वेट करता रहा तो मेरी पैंड यहीं गिली हो जाएगी। इससे तो अच्छा होगा मैं बस स्टैंड पर बने सुलब सौचाले में चला जाओ। ये कहकर वो आदमी वहां से भागता हुआ चला जाता है। रश्मी अपना सर पकड़ कर बैठ जाती है। कु हमारी जो सास के चुगलिया छोड़कर टॉलेट के उपर चर्चा करने बैठे हैं हम। सब हमारी सास उमा का क्या धरा है। वो सब तो ठीक है लेकिन अब ये सोचो कि कैसे हम अपनी सास को दूसरा टॉलेट भी ठीक करने के लिए मनाएं। ऐसे तो मानने से रही। हमें कोई तरकीब सोचने पड़ीगी जिससे साब भी मर जाए और लाठी भी ना तूटे। हम। वैसे मेरे पास एक आइडिया है। क्यों ना अम्मे से एक कप पेट खराब कर दिया जाए। जिससे सारा दिन उसका टॉलेट में ही भीते। फिर जब मम्मी जी को टॉलेट यूज करन ना मिली तो मेरा तो हो जाएगा और वहीं काम तमाम। ऐसा करो। आपका आइडिया है। आप पर याजमा कर देखते हैं इसे। ना बाबा ना। ओहो हम सब क्यों अपना पेट खराब करें। जिसकी बज़ए से ये परिशानी हो रही है। उन्हीं का खराब करते हैं। शुरू हो जाती है और वह भागते हुए टॉयलेट की तरफ जाने लगती है। लेकिन तभी रशमी जट से टॉयलेट में जाकर अंदर से दर्वादा बंद कर लिती है। शीला तर्वादा में चिला कर कहती है। अरे करण चरी तुछे सुबह से टाइम ना लगा। जो मेर जाने परी दूसना था तुझे जल्दी निकल बारे। कुछ देर में रशमी बाहर आती है। तभी शीला जट से अंदर जाकर फ्रेश होती है और पसीना पूश्टे वे बाहर आती है। लेकिन अभी वो अपने कमरे की ओर जाही रही होती है कि तभी उसके पेट में फिर से साफ करना पड़ जाएगा। मुझे भी जोरो की लगी है ममी जी आप फुरी देर इंतजार करो मैं यूं गई और यूं आए। ये कहकर वो टॉलेट चली जाती है। अरे जल्दी निकल जा, निकल मेरी माँ। कुछ देर में राखी भी वहां आ जाती है और वो शीला से अब पता चला ममी जी, अगर दूसरा टॉलेट होता तो क्या आपको इतनी परिशानी होती। इसलिए कहते हैं इतनी बड़ी फैमिली में दो टॉलेट होना बहुत ज़रूरी है। घर में कमरे भले ही कम हो लेकिन टॉलेट तो दो दिन होने ही चाहिए। बिलकुल सही कह रह से चली जाती है। तभी चारोबा हुए आपस में ताली देते हुए कहती है। अपना मिशन काम्याब हुआ।